जैने वाले राजियों की धूरी है, तूर दूर तक फैली हरियाली, हरे भरे पेड़, वज़िद वणने जी, रख्पतिक संसादनों से भरपूर असम में आपका एक बर्फ़र से स्वागत है असम के रुमांच भरे जंगल, चाय के बगान, कलखल करती ब्रह्मपुत्र नदी परियटकों को अपनी ओरा करशित करती है असम में कैसा प्रदेश है, जहां शान्ती है, संस्कृति और परंपरा का एक दूसरे से अटूट बंदन है तिब्बत से बैकर आते विशाल ब्रह्मपुत्र नदी इस राजे की खूपसूर्ती को और बढ़ा देती है अगर हम हिंदो मित किये कहानियों पर विश्वास करें तो ब्रह्मपुत्र नदी को नद के तौर पर मना जाता है हलकी धूप या शाम की ठंडी हवा में अक्सर परियटकों को नदी के किनारे सैर करते देखा जा सकता है ये कैसा राजे है जो हर मायने में प्रकृति के बेहत करीब है जो श्पूर्ण जीवन शैली चेहरे पे मुस्कान लिये लोग विभिन जनजातिया और सन्सक्रिती असम के समाज की विशिष्टाएं है राजे में विविद समुदायों और जनजातियों के लोग रहते हैं और सब बहुत मिलनसार है इस भूमी पर कई राजवन्शों के महान राजाओं ने राज किया है मदेकाल में भरत ने कई हमलों का सामना किया था ये हम जानते हैं लेकिन आपको बता दें कि असम पर अंग्रेजों से पहले कभी किसी विदेशी ताकत का राज नहीं रहा एक और बात जानकर आपको हैरानी होगी कि मुगलों ने 17 बार असम पर हमला किया लेकिन हर बार असा फल रहे इसमें वीर योधा लचित बर फुकन जी का बड़ा योगदान रहा है दोस्तों क्या आपने ये सुना है कि पक्षी भी आत्महत्या करते हैं अगर नहीं तो ये जगा आपको असम में दिखाई दे जाएगी असम के जातेंगा नामक जगा को एक रहेस्यमाई जगा के तौर पर जाना जाता है जहां हर साल सैक्डों की संख्या में पक्षी तेज रफ्तार से आते हैं और पेडों इमारतों से टकरा कर खुद की जान ले लेते हैं हरानी की बाद तो ये है कि ये गुथी अब तक व्यग्यानिक भी नहीं सुलजा सके हैं क्या आपको पता है देश के दूसरे राजियों के इतर असम राजे का अपना अलग राजे कान है लक्ष्मिनात बेजबरुआ जी ने इस गानी की रचना के थी देश के कई अन्य राजियों की तरह असम में भी खेती ही लोगों का प्रमुख व्यवसाय है आमदनी के मामले में असम में खेती का स्थान तीसरा है और राजे के उनहंतर प्रतिशत लोग ये व्यवसाय करते हैं हलंकी चाय के उत्पादन के मामले में विश्व में इसका बहुत बड़ा योगदान है असम सर्फ एक प्रदेश का नाम नहीं प्रकरतिक सौंदर, प्रेम, विभिन संस्कृतियों इत्यादी की जलक का प्रतीक है मिलों और तेवहारू का राज्य है ये असम की धेर सारी संस्कृतियों में से बिहू एक ऐसी परंपरा है जो यहां का गौरव है असम में मनाये जाने वाले बिहू मुखेत्या तीन प्रकार के होते हैं वैसाख, बिहू, काती बिहू और भोगाली बिहू असम या कैलेंडर बैसाख महिने से शुरू होता है जो अंग्रेजी महा के एप्रल महिने के मद्धे में होता है दोस्तों कोई भी वेशबुशा या पहनावा किसी देश या समाज की संस्कृति को प्रकाश्चित करने के लिए काफी होता है असम की वेशबुशा भी इस राजजी की सभिता संस्कृति को दर्शाती है आज के समय में यहां के योवा भी पश्चि में सभिता की वेशबुशा को अपना चुके हैं लेकिन असम की वेशबुशा को अगर आप देखना चाते हैं तो उनके परमपरिक तेवहारों में आज भी वही पहनावा देखा जा सकता है। महिलाओं की ड्रेस दो भागों में बेभाजित है, उपर का हिस्सा एक विशिष्ट प्रकार के चादर से ढखा जाता है और वही नीचे के पहनावे को मेखला कहा जाता है। पुरिशों के पहनावे में उपर कुर्ता और नीचे धोती होती है। इसके साथ ही वो लोग गले में गामोसा भीजते हैं जो किवले कपड़े का टुकड़ा नहीं बलकि असम की अनुभूती तथा जातिगत सम्मान और स्वाभिमान का हिस्सा है। असम में लुभाबने नजारों के अलावा जो चीज सबसे अधिका करशित करती है वो है वहां का खाना। उसे बना हुआ वेंजन भी यहां का प्रिये भोजन है। चलचलाती गर्मी और कडाके की ठंड से बचने के लिए असम सबसे बहतरीन जगा है। असम की लाइफलाइन कहलाने वाली ब्रह्मो पुत्र नदी के ताजिपानी का एक प्रदूशन मुक्त दूइप है माजली। जो कि 352 वर किलोमेटर में फैला नदी द्वारा बनाया गया दुनिया का सबसे बड़ा दूइप है। लहाजा इसकी इसी खासियत की वज़े से ये दुनिया भर के पर्याटकों को अकर्शित करता है। गुमे बिना आपकी असम यादरा अधूरी मानी जाएगी। हिंदु धर्म के अनुसायर ये 51 शक्ति पीठों में से एक है और इसके गिंती सबसे महतो पूर्ण तीर्थ स्थालों में होते है। असम के सबसे बड़े शहर गुआहाटी से ये 8 किलोमेटर दूर स्थे थे और ये मंदिर एक पहाडी पे बना है और इसका तांत्रिक महतो भी है। मंदिर दो हिस्सों में बना हुआ है। पहला हिस्सा सबसे बड़ा है और इसमें हर केसी को जाने की इजाज़त नहीं है। वहीं दूसरे हिस्से में माता का दर्चन होता है। यहां हर साल जून में अम्बू बाची मेला आयोजित किया जाता है जिसे देखने के लिए भक्तों का जमावडा लगता है। काजीरंगा नाशनल पार्क देश के 38 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शुमार काजीरंगा नाशनल पार्क दुनिया भर में एक सिंग वाले गेंडे के लिए मशूर है। असम के गोलाघाट और नागाओं जिले में स्थेत इस पार्क को बागों का घर भी कहा जाता है। 430 वर किलोमेटर के शेतरफल में फैला हुआ ये पार्क सर्दियों में और भी ज्यादा खुब सुरत हो जाता है। क्योंकि उस समय यहां साइबेरिया से मिहमान पक्षी आते हैं। काजीरंगा की एक खास बात ये भी है कि यहां विभिन प्रजातियों के बाज, चीलें और तोते भी आते हैं। काजीरंगा नाशनल पार्क और इसके आसपास कई आकर्शन हैं जहां आप दो दिन के अंदर घूम सकते हैं। उमानन्दा गुहाटी के दिल में बसा उमानन्दा इश्या का सबसे छोटा नदी द्वीप है। गुहाटी से लगभग 184 किलोमेटर की दूरी पर स्थित शांत पहाडियों, गहरी घाटियों और हर्याली से घेरा तेजपुर शांदार अवकाश के लिए एक आदर्श थल है। जा सकती है। यह शहर करीब 100 साल तक अहोम सामराजी की राजधानी था, जिससे इसका विशेश एतिहासिक में है तो भी है। मानस नाशनल पार्क और अंगर राश्रिय उद्यान और नामीरी राश्रिय उद्यान भी प्रमुक हैं। जब बात भरत की चाय की होती है तो सबसे पहले जुबान पे नाम आता है असम की चाय का। शहर भर में कई चाय के भगान हैं जो ब्रिटिश के समय से हैं। डिब्रुगर्ड प्रकम्प्रा और संस्कृति का एकदम सही मिश्टन है जिसकी एक और खुबसूरत ब्रमपुत्र नदी गिरती है। तो दूसरी और शहर के किनारों पर हिमाले के श्रंखलाएं नीचे की और जाती हुए दिखाई देती हैं। इसके लावा यहां का गॉल्फ कोस भी काफी मशूर है। रिवर राफ्टिंग, परवता रोहन, ट्रेकिंग और माउंटेन बाइकिंग जैसी चीजों का घर है। यहां कई प्रकर के गॉल्फ कोर्सेज भी से थें जहां आप अपने हुनर को परक सकते हैं और इस शाही खेल का लुथ फुठा सकते हैं। दोस्तों कैसा लगा आपको असम से जुड़ी इतनी बड़िया बड़िया चीजों के बारे में जान कर क्या आपने कभी सैर किये इस खूपसूरत राज्जी की। हमें जरूर बताएं। और अगर आपको असम पसंद है तो नीचे कॉमेंट में लिखिए जै आई अकहम। साथे वीडियो को लाइक कीजिए। फिलाल मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।